नमस्कार दोस्तों, एक बार स्क्रीन पे नजर मारिए, क्या आप इस शख्स को जानते हैं? कौन है ये शख्स और ये किसके साथ विनिंग पोज बना के खड़ा है? अगर नहीं जानते तो मैं आपका ध्यान लेके जाना चाहता हूं एक ट्विटर हैंडल की तरफ। आप देख सकते हैं जो मैंने शख्स पहले दिखाया है, जो ये शख्स है, इन दोनों का चेहरा सेम है। अगर पहचान गए हो तो कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा कि कौन है ये इंसान। और अब मैं अपने उन दोस्तों को जिनको नहीं पता उनको बता देना चाहता हूं, इनका नाम है निश्चल, निश्चल शेट्टी। किसी ज़माने में ये WazirX के मालिक हुआ करते थे, जी हाँ हुआ करते थे, आ, लेकिन अब WazirX का मालिक कौन है ये भी आपको कमेंट सेक्शन में लिख के बताना होगा अगर आप जानते हैं। जो मेरे दोस्त नहीं जानते उनको मैं विस्तार से समझाऊंगा कि क्या उनके फंड्स सेफ हैं या उनको अपने फंड्स के साथ क्या करना चाहिए। लेकिन उससे पहले एक बात आपको बता देता हूं, इंडिया में एक नई एक्सचेंज लॉन्च हुई है CoinsBit के नाम से। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, लिंक को क्लिक करके आप CoinsBit में अपना एक्सचेंज अकाउंट ओपन कर सकते हैं। केवाईसी करनी पड़ेगी। 200 डॉलर के ये कह रहे हैं कि हम आपको अकाउंट ओपन करने में टोकन दे रहे हैं, लेकिन क्या उनकी वैल्यू 200 डॉलर है या आने वाले टाइम में उनकी वैल्यू 200 डॉलर होगी, ये आपको जो है देखना पड़ेगा। लेकिन WazirX के साथ मेरे काफी दोस्तों ने जो है कंपैरिजन किया था टोकन का, तो मैं सबको एक बात क्लियर कर देना चाहता हूं, WazirX के टोकन के को आप CoinsBit के टोकन के साथ कंपेयर मत कीजिए। WazirX पे Binance का हाथ है, जी हां Binance का हाथ है, और Binance के मालिक कौन है वो सभी जानते हैं कि वो चाइना के हैं, और आने वाले टाइम में कब चाइना धोखा दे जाए मुझे पता नहीं। इसीलिए CoinsBit अभी जो क्लेम कर रहा है 200 डॉलर के टोकन देने का, तो आने वाले टाइम में क्या वो वैल्यू बनेगी मुझे अभी उसका भी पता नहीं। रीजन उसका ये है कि मैंने जब उनकी टीम देखी, हालांकि ये मेरे साथ 3-4 महीने से बात कर रहे थे, 2-3 बार इनका प्रपोजल आगे बढ़ा जब इन ये एक्सचेंज लॉन्च करने वाले थे, फिर इन्होंने कहा सर कुछ आप सजेस्ट कीजिए। मैंने इनको सजेशन दिया, उस सजेशन पे इन्होंने काम नहीं किया। मैंने कहा अगर आप लोग इतने सारे सीरियस हो, आप सभी बात करो, सुप्रीम कोर्ट में केस लेके जाओ, क्योंकि कब क्या पता सरकार किस दिन आपका दरवाजा नॉक कर दे और क्रिप्टो बैन हो जाए। उस टाइम पे ना इन एक्सचेंज की कोई वैल्यू रहेगी, ना आपका पैसा जो है आप तक पहुंच पाएगा।
जिस दिन भी ये बैन लग गया, और सभी जानते भी हैं मोदी सरकार बोलती कम है करती ज़्यादा है। रातों रात जिस तरह से नोटबंदी हुई आप सभी ने उसकी एग्जाम्पल देख ली है। तो अभी शायद हम सभी के पास ये वक्त है, टाइम है कि हम अपने पैसे को सेव करके रखें, ज़्यादा से ज़्यादा क्रिप्टो पे बेट लगाने की कोशिश ना करें। कब तक? जब तक कि सरकार कुछ क्लियर डायरेक्शन ना दे। और इससे भी इंपॉर्टेंट, आपने पिछ कुछ पिछले कुछ दिनों की डेवलपमेंट देखी होगी कि काफ़ी कंट्रीज जो है वो क्रिप्टो पे बैन लगा रही हैं। तीन चार कंट्रीज जो है वो लगा चुकी हैं। और अभी मैं देख रहा था, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, एक बार आप इस न्यूज़ पे नज़र मारिए कि जो साउथ कोरिया है, जी हाँ, साउथ कोरिया भी जो है वो प्लान कर रहा है बैन का। जितनी भी वहां पे एक्सचेंज है, अगर वहां के नॉर्म्स जो है वो पूरे नहीं किए वहां के एक्सचेंजेस ने। और आपने देखा भी होगा सभी एक्सचेंजेस जो है आपसे केवाईसी करवा रही हैं। केवाईसी इसीलिए करवा रहे हैं ताकि कल को जो है वो बच सकें। वहीं अब आप स्क्रीन पे नज़र मारिए, ये मैं Binance की जो है वेबसाइट से लाया हूं, Binance ब्लॉग जो वो लिखते हैं। तो Binance acquires India's leading digital asset platform WazirX to launch multiple fiat to crypto gateways. तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि wazirX पे जो कब्जा है वो Binance का हो चुका है, और किस दिन Binance कुछ ऐसी गड़बड़ कर दे जिससे wazirX के इन्वेस्टर्स को नुकसान हो जाए, कोई पता नहीं। अभी अगर आप देखेंगे हर दिन जो एक नया चाइनीज कॉइन है, जी हां चाइनीज कॉइन, वो इंडिया में wazirX पे लॉन्च किया जा रहा है। क्या आपके फंड सेफ हैं? या अब आप आपसे पूछिए। टिकटॉक का आपने हाल देख लिया, चाइनीज ऐप का हाल देख लिया, और किस दिन भारत सरकार की आंखें खुल जाएं और वो Binance को ब्लॉक कर दे। भारत सरकार की आंखें खुल जाएं, वो wazirX को ब्लॉक कर दे, और उस केस दिन, उस केस में आपका क्या होगा, वो आप अपने फंड्स की जो है खुद ही देखभाल कीजिएगा। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं, इसका रीजन एक है कि मेरे एक दोस्त ने मुझे मैसेज किया कुछ दिन पहले, कहा कि सर जो हम क्रिप्टो से मुनाफा कमाते हैं, कुछ ऐसा प्रोसेस बताइए कि हमें उस पर टैक्स ना देना पड़े। मान लीजिए हम फंड्स एक्सचेंज में रखते हैं, तो मेरे को सरप्राइज हुआ कि अगर आपने प्रॉफिट कमाया है, सरकार को आप टैक्स नहीं देना चाहते, लेकिन आप फंड्स को एक्सचेंज में रखना चाहते हो, उस एक्सचेंज में रखना चाहते हो जिसको, जिसका कल को खुद ही भरोसा नहीं है। अब एक बार आप इस न्यूज़ पे नज़र मारिए, ये इसीलिए इंपॉर्टेंट है न्यूज़ क्योंकि चाइना ने अपनी डिजिटल करेंसी पे काफ़ी देर से काम कर रहा है, तो अपने महत्वाकांक्षा को पूरा करने के लिए किस दिन वो Binance जैसी एक्सचेंज पे शिकंजा कस दे, लगाम कस दे, हमें पता नहीं। आप देखिए, China digital currency trial show threat to Alipay WeChat duopoly. मतलब अभी तक आप समझ लीजिए चाइना में दो नेटवर्क थे, अलीपे जो अलीबाबा का है और वीचैट का वी पे है। मैं भी जब कभी चाइना में जाता था तो वीचैट का वी पे ही यूज करता था, या अलीबाबा का भी मैं यूज करता था, काफी इजी था। लेकिन अब क्या हुआ है, वहां की सरकार ने डिजिटल करेंसी जब से शुरू की हुई है वो अपनी करेंसी को प्रमोट कर रही है, जिससे इन नेटवर्क को खतरा है। आप नीचे जो है ये खबर पढ़ भी सकते हैं। लेकिन उसके बाद मैं आपको बताना चाहता हूं, the banks are persuading merchant and retail client to download digital wallet so that transaction during the pilot program can be made directly in digital yuan. तो अपने युआन को प्रोटेक्ट करने के लिए, अपने युआन को आगे चलाने के लिए चाइनीज गवर्नमेंट क्या कर रही है, डिजिटल युआन को प्रमोट कर रही है, जिससे Binance जैसी एक्सचेंज का क्या होगा आने वाले समय में मुझे पता नहीं। एक एक्सक्लूसिव वीडियो भी मैं प्लान कर रहा हूं Binance का सच इस नाम से, क्योंकि चाइना जो है ये पूरी वर्ल्ड की इकॉनमी को खाने में लगा हुआ है। कैसे खा रहा है, क्या कर रहा है, अगर किसी दिन Binance ब्लॉक हो जाए, जिस तरह से वहां की सरकार ने, चाइना गवर्नमेंट ने अभी अलीबाबा ग्रुप के साथ किया, अगर आपको नहीं पता एक बार गूगल सर्च कर लीजिए, अलीबाबा सबसे पावरफुल ग्रुप अगर चाइना का, सरकार उस पर शिकंजा कस सकती है। अलीबाबा का आन, आंट फाइनेंशियल्स का एक आईपीओ आ रहा था, वो आईपीओ तक रोक दिया गया। वो सबसे बड़ा आईपीओ था चाइनीज हिस्ट्री में, उस आईपीओ को रोक दिया गया। तो आने वाले टाइम में अगर Binance का भी कुछ ऐसा हाल हो जाए, या क्या पता Binance जो है वो वर्ल्ड की पैसे को इकट्ठा करने के लिए वहां की सरकार का कोई ही मास्टर प्लान हो, इसके बारे में भी हमें पता नहीं है। तो मेरा कंसर्न ये था कि अपने फंड्स को जैसे ही आप ट्रांजैक्शन करते हो फौरन अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करो, ताकि इन केस किसी दिन कोई प्रॉब्लम आ जाए, कोई दिक्कत आ जाए, तो आपका पैसा आपके हाथ में रहे। तीस टका चालीस टका जितना भी आपका टैक्स बनेगा, टैक्स बनेगा, मुनाफा होगा तो टैक्स देने में दिक्कत नहीं है, लेकिन इन एक्सचेंज के पास अपना फंड बेकार में पड़ा रहने देना यह भी कोई समझदारी नहीं है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, एक ही एक्सचेंज में जो है अपने सारे फंड्स मत रखो, अपने फंड्स को क्या करो, डाइवर्ट करो अलग-अलग एक्सचेंज में।
जहां पे लगता है Binance में करो, जहां पे लगता है WazirX में करो, थोड़ा सा फंड दूसरी एक्सचेंज में करो, थोड़ा सा फंड कॉइन डीसीएक्स में करो। हालांकि मुझे WazirX से ज़्यादा कॉइन डीसीएक्स पे फेथ है, मैं कॉइन डीसीएक्स से भी ट्रांजैक्शन करता हूं। रीज़न, WazirX में जैसे चाइना ने कंट्रोल कर लिया है, कंट्रोल जमा लिया है, वो मुझे नहीं भाता। दोस्तों, इस वीडियो का मकसद आपको किसी भी तरह से डराना नहीं है, लेकिन cryptowithsb में मेरी ये हमेशा कोशिश रहती है कि आपको फ्यूचर के बारे में सावधान करके चलूं। तो मल्टीपल एक्सचेंज में आपका अकाउंट हो, वो मैं इसलिए बोल रहा हूं ताकि एक एक्सचेंज को अगर प्रॉब्लम आए, आपके फंड्स को प्रॉब्लम ना आ जाए। अल्टरनेट क्या इसका ये है कि जब आपको ट्रांजैक्शन करनी है, ट्रेडिंग करनी है, आप अपने अकाउंट से फंड ट्रांसफ़र करो। और यकीन मानो कॉइन डीसीएक्स में ट्रांजैक्शन इतनी हैसल फ्री है, इतनी स्मूथ है कि मेरे को किसी भी प्लेटफॉर्म में नज़र नहीं आई। और WazirX, क्योंकि कंपनी तो ये इंडिया की है, लेकिन जब से ये चाइना के साथ इसका एग्रीमेंट हुआ है, मेरे को WazirX पे जो है विश्वास नहीं आया, क्योंकि जहां पे भी चाइनीज बैठते हैं वो, वो आप सभी भली भांति जानते हैं कि उनका रवैया क्या रहता है। और जिस हिसाब से चाइना पूरे वर्ल्ड में आज कब्जा करके बैठा हुआ है क्रिप्टो करेंसी मार्केट में, आने वाले टाइम में कुछ बड़ा भी हो सकता है। क्या हो सकता है इसके ऊपर भी मैं प्लान कर रहा हूं एक डेडिकेटेड वीडियो लाने का, ताकि सबको बता सकूं, अपने सब्सक्राइबर को समझा सकूं कि अपने फंड्स को अपने हाथ में टाइट करके बंद मुट्ठी में दबा के रखो। इन एक्सचेंज पे विश्वास मत करना, क्योंकि किसी भी दिन अगर इन्होंने अपनी एक्सचेंज के दरवाजे बंद कर दिए तो मेरे आपके हम सभी के पैसे जो है वो गायब हो सकते हैं। और उस केस में हमारी सुनवाई कोई भी सरकार नहीं करेगी। रीजन, क्योंकि सभी सरकारें अक्रॉस द वर्ल्ड वो ये मानती हैं कि क्रिप्टो करेंसी जो है वो इलीगल है, जहां पे अभी तक किसी भी कंट्री ने इसको लीगल मान्यता नहीं दी, सिवाय एक दो को छोड़ के, वो भी उनके एक्सचेंजेस पे इनकी जो है फ्यूचर्स जो है वो ट्रेडिंग स्टार्ट हुई है। ट्रेडिंग का मतलब ये नहीं कि उन्होंने मान्यता दे दी, कोई भी डेडिकेटेड एक्सचेंज नहीं है जो सरकार के द्वारा ऑथराइज हो। तो इसका मतलब क्या हुआ, आने वाले टाइम में अगर सरकारों को लगता है कि उनको प्रॉब्लम आ सकती है, उनकी करेंसी को दिक्कत आ सकती है, तो इन करेंसियों को ताला लगाने में कोई भी टाइम उनको नहीं लगेगा। इसलिए मेरा पैसा जो मेरे हाथ में है, मतलब अपना हाथ जगन्नाथ, उसी पे ही आपको विश्वास करके चलना है।
दोस्तों, वीडियो लंबा हो रहा है, वीडियो मैं खत्म करने इजाजत चाहता हूं। मेरा मकसद इस वीडियो के माध्यम से सिर्फ यही समझाना था कि मल्टीपल एक्सचेंज में अकाउंट ओपन कर लो। CoinsBit नई एक्सचेंज है, सक्सेसफुल होगी नहीं होगी क्या होगा वो पता नहीं है, लेकिन आपको इस एक्सचेंज में भी एग्रेसिवली अपने फंड्स जो है नहीं डालने। फिलहाल जो 200 डॉलर के ये फ्री कॉइन बोल रहे हैं वो फ्री कॉइन इकट्ठे कर लो। आने वाले टाइम में इन्होंने भी किसी एक्सचेंज के साथ, बड़ी एक्सचेंज के साथ अपना टाई अप किया। वैसे भी CoinsBit यूरोप में बड़ी एक्सचेंज है और उन्हीं का ही फ्रेंचाइजी ये इंडिया वाले जो है वो क्लेम कर रहे हैं। टीम कितनी अग्रेसिव होगी आने वाले दिनों में मुझे पता नहीं, क्योंकि अभी मैंने जब टीम के बाकी मेंबर देखे हैं मुझे लगा कि ये क्या कर पाएंगे आने वाले दिनों में, क्योंकि खून नया है, जोश लग रहा है, लेकिन उम्र छोटी है। और क्रिप्टो एक ऐसी फील्ड है जहां पे तजुर्बा ये मैटर करता है। वीडियो यहीं खत्म करने इजाजत चाहता हूं। cryptowithsb Twitter पे, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे आप ज्वाइन कर सकते हो, फॉलो कर सकते हो Sushant Bakshi को फेसबुक पे। CoinsBit डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, क्लिक करके ज्वाइन करके केवाईसी करना नहीं भूलना। नमस्कार, जय हिंद।